हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम midwifery के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं आपके सामने, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से परीक्षा में एक या दो क्वेश्चन ज़रूर आते हैं और यहाँ पर मैं एक क्वेश्चन से चार पांच क्वेश्चन बताने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। बहुत ही ज़रूरी क्वेश्चन है और ये परीक्षा में ज़रूर ही आएंगे, एक या दो नंबर के ज़रूर ही आने वाले हैं, तो ज़रूर लास्ट तक देखिएगा। तो आइए हम शुरू करते हैं अपना पहला प्रश्न। फीटल सैक के झिल्लियों का क्या नाम है? तो फीटल सैक के झिल्लियों का क्या नाम है, ये हमारा पहला प्रश्न है। तो इसमें हम पहले जानते हैं फीटल सैक होता क्या है। पहले हम जानते हैं फीटल सैक क्या है। फीटल सैक ये इसको हिंदी में गर्भस्थ थैली भी कहते हैं। ये एक थैली नुमा संरचना होती है, थैली के आकार की संरचना होती है जिसमें फीटस रहता है, जिसमें फीटस रहता है, थैली नुमा संरचना होती है इसकी, और इसे हिंदी में गर्भस्थ थैली भी कहते हैं। ये फीटल सैक होता है। अब हम जानते हैं कि इसके झिल्लियों के क्या नाम हैं। जो फीटल फीटल सैक है, इसके झिल्लियों के क्या नाम, पहले देखते हैं फीटल सैक होता कैसा है। फीटल सैक ऐसे होता है और ये दोहरी झिल्ली से बना होता है, दोहरी झिल्ली से बना होता है। तो जानते हैं कि इसमें दो झिल्लियाँ होती हैं, एक झिल्ली, दो झिल्ली। तो फीटल सैक की झिल्लियों का क्या नाम, फीटल सैक में पहले दो झिल्लियाँ होती है, ये याद रखिएगा। फीटल सैक में दो झिल्लियाँ होती है, ये आंतरिक झिल्ली है, ये बाहरी झिल्ली है। अब इसका नाम क्या है और इसका नाम क्या है, तो देखते हैं। ये जो बाहरी झिल्ली है इसका नाम होता है कोरियन, और ये जो आंतरिक झिल्ली है इसका नाम है एमनियन। ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि कोरियन क्या है या फिर एमनियन क्या है, क्या है। ये क्वेश्चन बहुत ही घुमा फिरा के आपके सामने पूछ देगा, लेकिन आपको इसका आंसर याद होना चाहिए। ये फीटल सैक के बारे में अच्छी तरीके से पता होना चाहिए कि ये दो झिल्लियों से मिलकर बना होता है, जो दोहरी झिल्ली होती हैं, एक कोरियन दूसरा एमनियन। कोरियन जो होती है बाहरी झिल्ली होती है, एमनियन जो होती है ये फीटस के साइड की झिल्ली होती है, इसका नाम है एमनियन। अब जान लेते हैं कि कोरियन, जो कोरियन होती है इसकी संरचना कैसी होती है। तो कोरियन बहुत ही मोटी संरचना होती है, अधिक मोटी होती है एमनियन के अकॉर्डिंग, और ये होती है ट्रोफोब्लास्ट से निर्मित होती है। कोरियन ट्रोफोब्लास्ट से निर्मित होती है और ये अपारदर्शक थैली है, ये अपारदर्शक झिल्ली होती है। और एमनियन, एमनियन की संरचना कैसी होती है ये जान लेते हैं। एमनियन जो है ये अपारदर्शक झिल्ली होती है और ये कोरियन के अकॉर्डिंग पतली होती है।
तो ये दोनों याद रखिएगा, ये अंदर वाली झिल्ली और ये बाहर वाली झिल्ली। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एमनियोटिक फ्लूइड की सामान्य मात्रा। एमनियोटिक फ्लूइड की सामान्य मात्रा क्या होती है? तो पहले जानते हैं एमनियोटिक फ्लूइड क्या है। एमनियोटिक फ्लूइड अभी हमने पढ़ा फीटल सैक। ये जो फीटल सैक है इसके अंदर जो द्रव भरे होते हैं वो होता है एमनियोटिक फ्लूइड। ये क्या है? एमनियोटिक फ्लूइड हुआ ये। और इसकी सामान्य मात्रा क्या है? तो इसकी सामान्य मात्रा ये होगी कि ये हर प्रत्येक टाइम पर ये अलग अलग इसका आयतन जो होता है वो अलग अलग होता है। तो आइए जानते हैं कि इसका आयतन कितने सप्ताह पर कितना होता है। बारह सप्ताह पर जो एमनियोटिक फ्लूइड होती है उसकी क्या मात्रा होगी, उसका क्या आयतन होगा? तो ये होगा पचास एम एल, ये होगा पचास एम एल। और बीसवें सप्ताह पर ये हो जाएगा चार सौ एम एल। और अड़तीसवें सप्ताह पर ये एक हज़ार एम एल हो जाएगा। ये इसकी अधिकतम मात्रा होती है, अड़तीसवें सप्ताह पर ये इसकी अधिकतम मात्रा होती है एक हज़ार एम एल। और गर्भावस्था काल पूर्ण होने तक ये घट जाता है, ये छः से छः सौ से आठ सौ के बीच में रह जाता है। तो अधिकतम अधिकतम रहेगा अड़तीसवें सप्ताह पर। ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन से सप्ताह पर अधिकतम एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा होती है या आयतन होता है, तो अड़तीसवें सप्ताह पर सबसे ज़्यादा होता है, वो भी एक हज़ार एम एल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा 1500 एम एल से अधिक हो तो क्या कहलाता है? जब एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा 1500 एम एल से अधिक हो जाती है तो क्या कहलाता है? अभी हमने पढ़ा कि एमनियोटिक फ्लूइड की समान मात्रा अड़तीसवें सप्ताह पर एक हज़ार एम एल होगी, लेकिन अगर वो 1500 से ज़्यादा हो जाए, 1500 से ज़्यादा हो जाए तो वो क्या कहलाएगी? उसको भी कुछ कहा ही जाता होगा। तो ये इसकी मात्रा 1500 एम एल से अधिक हो जाए तो वो हो जाएगा पॉलीहाइड्रोमिनास। लेकिन अगर ये कम हो जाए, अगर ये 300 एम एल से 300 एम एल से कम हो जाए तो ये क्या कहलाएगा? तो ये हो जाएगा ओलिगोहाइड्रोमिनास। 1500 से एम एल से ज़्यादा पॉलीहाइड्रोमिनास, 300 एम एल से कम ओलिगोहाइड्रोमिनास। तो ये दोनों याद रखिएगा, ये दोनों क्वेश्चन अक्सर परीक्षा में पूछे जाते हैं कि 1500 एम एल से अधिक जो एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा हो जाती है वो क्या कहलाता है, 300 एम एल से कम जो एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा हो जाती है वो क्या कहलाता है। तो ये दोनों क्वेश्चन याद रखिएगा। और ये जो एमनियोटिक फ्लूइड होती है इसमें जल की मात्रा 99% होती है। एमनियोटिक फ्लूइड में जल की मात्रा 99% होती है, बाकी 1% मिनरल्स और विटामिन्स ये सब चीज़ें घुले हुए रूप में होते हैं। तो पूछ सकता है कि एमनियोटिक फ्लूइड में जल की मात्रा कितनी होती है, तो 99% हो जाएंगे।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एमनियोटिक फ्लूइड का कलर हरा हो तो क्या इंगित करता है? एमनियोटिक फ्लूइड का जो नॉर्मल कलर होता है वो हल्का वाइट कलर होता है, ये हल्का वाइट कलर का होता है, लेकिन अगर ये हरा कलर का हो जाए तो ये क्या इंगित करेगा? ये क्वेश्चन पूछ सकता है। हरा कलर का हो जाए तो इंगित करेगा कि जो फीटस है, जो फीटस उसने मिकोनियम पास कर दिया है। ये हरा कलर का जो अगर एमनियोटिक फ्लूइड का जो कलर हो जाएगा हरा तो वो फीटस मिकोनियम पास कर दिया है। और अगर हरा तो पूछ दे तो मिकोनियम पास कर दिया है, अगर पूछ दे गोल्डन कलर का हो जाए, गोल्डन कलर का हो जाएगा तो I R H जो होती है उसकी असामान्यता को दर्शाता है। गोल्डन कलर आर एच असामान्यता को दर्शाता है। अगर लेकिन पीला या हरा, हरा पीला दोनों कलर लेके हो जाए तो ये किसको दर्शाता है? तो ये होता है पोस्ट मैच्योरिटी। पोस्ट मैच्योरिटी यानी कि फोर्टी वीक से अधिक, फोर्टी वीक से अधिक हो गया है। और अगर गहरा लाल डीप रेड, एमनियोटिक फ्लूइड का कलर डीप रेड हो जाता है तो ये क्या दर्शाता है? ये दिखाता है कि एक्सीडेंटल हेमोरेज हो गया है, ये दर्शाता है। अगर यदि गहरे भूरे कलर का यानी कि dark brown, dark brown colour का एमनियोटिक फ्लूइड हो गया है तो ये क्या दर्शाता है? तो ये दर्शाता है इंट्रायूट्राइन डेथ दिखाता है। ये डार्क ब्राउन कलर का ये बहुत ही खतरनाक है, इंट्रायूट्राइन डेथ दिखाता है को ये इंगित करता है। तो ये याद कर लीजिएगा, हरा कलर कैसे होता है, सुनहरा, हरा, पीला, गहरा लाल, गहरा भूरा कलर, ये सब कलर अगर हो जाए तो ये क्या इंगित करता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्बिलिकल कार्ड की लंबाई है। अम्बिलिकल कार्ड की लंबाई क्या होती है? तो अम्बिलिकल कार्ड की लंबाई होती है पचास सेंटीमीटर। अम्बिलिकल कार्ड की लंबाई पचास सेंटीमीटर। अगर इसकी मोटाई पूछ दे तो ये हाफ इंच, इसकी लंबाई पचास सेंटीमीटर और मोटाई हाफ इंच होती है। अब अपना हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वार्टन जेली क्या है? तो वार्टन जेली क्या है जान लेते हैं। जो अम्बिलिकल कार्ड होता है, मान लीजिए ये अम्बिलिकल कार्ड है, ये एक लसीले पदार्थ से, जो चिपचिपा पदार्थ होता है उससे ये पूरी तरह से कवर रहता है। यही जो लसीला पदार्थ है ये वार्टन्स जेली कहलाता है, जो इसे सुरक्षित रखने का कार्य करता है। ये लसीला पदार्थ वार्टन जेली कहलाता है।
हमारा नेक्स्ट टॉपिक है अम्बिलिकल कॉर्ड में दो धमनी एक सिरा होता है। अम्बिलिकल कॉर्ड में दो धमनियाँ और एक सिरा होती हैं। ये याद रखिएगा, ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आते हैं कि अम्बिलिकल कॉर्ड में कितनी धमनियाँ और कितनी सिराएँ होती हैं। तो दो आर्टरीज, दो आर्टरीज और एक वेन, दो आर्टरीज और एक वेन, इसको याद रखिएगा, दो एक। ये अक्सर एग्जाम में घुमा फिरा पूछ सकता है कि कितनी होती हैं, एक एक या दो एक, एक दो, फिर तो इसको याद रखिएगा, दो आर्टरीज और एक वेन।
दोस्तों, हमने जो भी क्वेश्चन आपको अभी बताया वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे हमारे चैनल का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचते रहें। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। और हमारे चैनल पर और भी वीडियोज़ पड़े हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आप जाकर देख सकते हैं, उससे आपकी तैयारी बहुत अच्छी होने वाली है। हमारे वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।